नमस्ते गुद मूनिंग टो इरिवडी आज हम बात करेंगे फाइंड स्क्वेर ओफ एनी नंबर इन थ्री सेकंड्स आप कोई भी नंबर का थ्री सेकंड में आप जो रूट है जो स्क्वेर है कर सकते है तब केसे करना है और आपको मैं सिखाता हूँ केसे क्या करना है एक्ज अभी तक जो आपने मेरे चनल सब्स्राइब नहीं के तो सब्स्राइब कर लीजी केडी सोनगर और पास में जो बेल आइकोन है उसके पर क्लिक कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हम आगे बढ़ते है स्क्वेर ओफ एनी नंबर अभी जो एस इ 15, 17,や 17, 18, Hajdi 20 है सभी नंबर से आपको इजίली याद रहे जाएगा अब जो एह नंबर हे जो 20 तक आपको तो इजिली याद रह सकता है, जो 21 से आपको याद रखने में थोड़ा सा प्रोब्लेम रहते हैं, तो आप कैसे याद रख सकते हैं, तो आप 25 का है, तो आप इजिली याद रख सकते हैं, 625, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो यहाँ से, जो यहाँ पे 76 है, तो यहाँ यहां पर 29 तो यहां भी 29 से और यहां पर 84 से तो यहां भी 84 अब आपको उल्टा याद रखना है कि जब जो 21 होगा वहां पर 42 याद रखना है और 29 होगा वहां पर 41 इतना याद रखना यहां 400 और यहां पर 800 आपको इजीली याद रही जाएगा ओके हम आगे बढ़ते हैं विद एक्जामपल हम केसे किसी भी नंबर का आपको जो स्क्वेर करना है तो आप इजीली इन 3 सेकंड में कोई भी जो और नंबर से इसका आप स्क्वेर कर सकते हैं केसे करना है आपको बता हूं ट्रिक नंबर वन एक्जामपल नंबर वन है और इसमें एक्जामपल नंबर वन है आपको केसे करना है आपको बता रहा हूं सबसे पहले आपने कोई भी रकम लिखा 35 x 35 तो इसका multiplication करेंगे 35 x 35 हम करेंगे तो उसका answer आएगा 12 x 25 यह easily के से possible है मैं आपको बता रहा हूँ जो यह पीछे वाली जो रकम लिखा है यहाँ पे जो यह 5 और यहाँ पे भी 5 इस दोनों का sum कितना होगा 10 होगा इस दोनों का sum करेंगे means जो plus करेंगे 5 plus 5 is equal to 10 जब ऐसी possible condition है 5 x 5 is equal to 10 अदर्वाइस कोई भी condition इसमें fulfilled होनी चाहिए कि वाई उसका जो summation से हो 10 होना चाहिए और जो आगे की रकम से जो यहाँ पे आगे की संख्या है नंबर है हो सेम होना चाहिए यहाँ पे 3 है तो यहाँ भी 3 होना चाहिए और यहाँ पे 4 है तो यहाँ भी 4 होना चाहिए एक general condition जो यह rules के लिए trick के लिए लागू पड़ती है आपको क्या करना है है सबसे यहाँ पे देखिए अब यसी condition आपके सामने कोई भी कहीं भी आ गई तो आपको क्या करना है इस दोनों को multiplication करना है 5 into 5 कितना होगा 25 और और 3 के बाद कौन से संख्या आएगी 4 आएगा 4 into 3 means 12 into 25 ओके आप easily आप कर सकते 35 into 35 is equal to 20 25 हम देखते हैं दूसरा एक्जमपल कैसे उसका ट्रिक नंबर वन एक्जमपल नंबर टू अब मेरे पास जो नंबर्स आया 75 into 75 अब आपकी जो हमारी कंडिशन से ओके ये 5 एर 5 उसका सम्मेशन होगा 10 और यहां पर भी सेम है तो हमारा जो ट्रिक का जो रूल से हो सेम है तो आपको क्या करना है सबसे बेल है ये दोनों का मल्टिप्लिकेशन करना है 5 into 5 कितना हैगा 25 और 7 के बाद कितना हैगा 8 7 8 56 56 and 25 आपका अंसर हैगा 56 and 25 कंडिशन है इस दोनों का सम्मेशन 10 और आए और ये दोनों सेम है और इस 7 के बाद आएगा 8 तो उसका जवाब बीजिले आजाएगा आपको क्या करना है 7 into 8 7 8 56 and 25 आपको आंसर आएगा 3 सेकन में आजाएगा और एक्जम्पल नंबर 3 लेले के समझते अब दूसरे कोई भी 6 6 अभी यसी रखम आई और आया 6 4 तो आप यहां पे भी देखिए यहां पे भी देखिए जो उसका सम्मेशन है 6 plus 4 इसे कल कितना है 10 और 6 and 6 यह दोनों सेमें इस दोनों को सम्मेशन होगा 10 हो रहा है तो अभी इसमें भी हम जो पहले का रूल से वही एपलाई कराएगा तो अब इसका कितना आंसर आएगा 6 into 4 6 4 in 24 और 6 के बाद आएगा 7 7 8 56 नहीं 6 56 तो उसका आंसर आएगा साथ चक 42 तो 42 एंड 6 4 चचक 24 मिन्स 42 एंड 24 ही इसका आंसर है क्योंकि कंडिशन आपकी से में जो से में 6 6 तो 6 के बाद आएगा 7 और इस दोनों का सम्मेशन और आए 10 तेट मिन्स आंसर आएगा 4 22 एंड 4 इसका आंसर इसलिए अपलेग सकते हैं और उसके बाद एक्जम्ब कोई भी नंबर दे दिया 92 इंटू 98 तो हमारी जो कंडिशन से जो हमारी कंडिशन फुल्फिल होनी चाहिए वह कंडिशन सेम यह 5 8 प्लस 2 इस एकल तो 10 एन आगे वाला जो जो नंबर से ओ 9 से दोनों में से तो उसका जवाब आएगा 9 के बाद आएगा 10 10 इंटू 9 10 आणसर आएगा 916 आपका इसलिए आंसर आ सकता है अब ट्रिक नंबर ट्रिक थी वह आपने सीख लिया केसे क्या करना है अब ट्रिक नंबर टू है इसमें एक्ज़मपल नंबर 1 है और एनी नंबर नीर तो 50 की आसपास कोई भी संखिया है उसका जो आपको रूट निकाद पालना है और रूट लिकान ने स्क्वेर करना कोई भी रखम का स्क्वेर करना है तो आप कैसे कर सकते होगे अब आपको दिया मैंने 52 कर सकते हैं तो आप इसमें जो पहले का रूल्स था वहां पर एप्लाइड नहीं होगा आप इसमें क्या करना है उसका अंसर कितना आएगा सबसे पहले आपको क्या करना आपको उसला इस ने 50 L लिखा है आंसर आएगा 27 0 4 ओके यहां पर दिखे इस दोनों को multiplication 2 x 2 is equal to 4 जब single digit का आगे जो आता है तब आगे आपको यहां पर 0 रखना अब जो यहां से 27 कैसा है 25 में आप 2 and add कर दे तो कितना आएगा 27 यहां पर दिखे जो 2 का स्क्वेर कितना आएगा 0 4 और 52 मिन्स जो 25 प्लस 2 मिन्स 27 ओके ऐसे आपका आंसर आगे एक्जांपल नंबर 2 ले ले लगा समझते है और एक्जांपल नंबर 2 नियर टू एनी 50 नंबर 57 इंटो 57 से ओके अब इसमें क्या है जो 50 में कितना एड़ हुआ है 7 तो आपको जो 25 इसमें कितना एड़ करना है 7 तो 25 प्लस 7 मिन्स 25 प्लस 7 एट मिन्स 25 इस दुनों का मल डिप्लेकेशन 7 इंटो 7 49 तो 32 49 आपका आंसर आएगा 25 प्लस 7 इस इकल टू 32 आएगा और जो 7 है 7 का स्क्वेर करेंगे तो तो 49 आज जाएगा तो आप इसली आप एसी कोई भी जो नंबर से तो आपका इसली आप आंसर दे सकते हैं अब एक्जम्पल नंबर 3 लेके समझते हैं यह टू 50 इस प्लस करते हैं अब इसमें क्या करना है तो इसमें क्या करना है जो यहां पे लिखा है 47 47 यहां पे लिखा है तो तो मिंस 50 में से आप कितना बात करोगे कितना सबस्ट्रेक करोगे 45 से होना हैखा इसलिए आप कहे सबस्ट्रेक करना तो किस में से 25 में 3 सब्स्ट्रेक करें गोए तो आएगा 22 और इस दोनों को मल्लिप मिंस 3 का आपको स्क्वेर करना है 3 का स्क्रेकर करें 0 9 मिंस जो 22 09 आपका आंसर आएगा ओके 22 09 आपका आंसर है क्योंकि 25 माइनस 3 और 3 का जो हम स्क्वेर करेंगे और 50 माइनस 40 50 माइनस 3 इस इकल टो 47 इसे आप कोई भी नंबर का आंसर निकल सकते हैं आप जो 25 मेंस 3 करना है कितना आएगा 22 और जो 3 का आए 3 का स्क्वेर करना है 09 आप एक्जम्पल नंबर जो 4 एक्जम्पल नंबर है नियर टू 50 अब आपको कोई भी कंडिशन दे दिया 43 इंद्रू 43 अब आपको जो 50 में से कितना बात करना पड़ेगा तो 43 आएगा तो आप इसली कहेंगे 7 ओके 7 कहेंगे तो 25 में से आपको 7 बात करना है 25 में से आप 7 बात करोगे सब्स्ट्रेक करोगे मिंस आएगा 180 और जो इसमें है तो आपने कितना सब्स्ट्रेक किया 7 तो 7 का स्क्वेर आएगा मिंस 49 ओके 7 इंटू 7 is equal to 49 और जो इसमें से 25 में से 7 सब्स्ट्रेक करोगे इसली आएगा 18 ओके यसे आप किसी भी जो नंबर से 25 के करीब होते है उसका आप इसली जो स्क्वेर कर सकते हैं अब हम ट्रिक नंबर 3 ले ले लेते हैं इसमें क्या करना है ट्रिक नंबर 3 एक्जम करेट की नजदी कोई भी संक्या है आप इसका केस से रूट कर सकते हैं सबसे पहले मैंने दिया 103 इंटू 103 तब अब आपको इसमें क्या करना है 103 इंटू 103 इंटू 103 अब जो ये लास्ट में दिया है डिजिट 3 3 कितना है 100 में कितने डालोगे तो 3 मिलेगा तो आपको इजीली पता है कि 3 डालते है तो आपको 103 मिलता है तो आपको जो कितना एड किया इतना आपको डबल लिखना है तो यहां से 1 0 और इसका डबल 3 यहां से वापस zero ले ले लेना है और उसके बाद 3 इंटू 3 कितना ऐगा 9 तो आपका आंसर आएगा 10609 तो आप यहां से दिख सकते है 10609 आप इसे झिली यहसे आंसर लिख सकते है अब आपका फ्रोबलेम कहां पर आएगा अभी यहां पर ठी लिखा है अभी मैंने यहां प आपको यहां पे 0 नहीं आएगा ओके और आप एसे कर सकते हैं अब दूसरा example है कि हम समझते क्या करना है 106 x 106 तो इसमें क्या करना 1 x 1 6 x 2 means 12 और 6 x 6 means 36 आपका जो आंसर है 1 1 2 3 6 आपका आंसर आएगा अब यह 100 के अपर की साइट से है जो प्लस में 106 348 अब 100 माइनस होगा तो आपको आंसर कैसे लिखना है वह आपको बता रहा हूं example number 3 आपने दे दिया 98 x 98 अब जब 98 x 98 होगा तो आपको क्या करना है सबसे पहले आप 100 में से कितना क्या सब्सट्रेक करोंगे तो 98 अब कहोगे तो आपको उसका दूगना करना है इतना दूगना आपको सबस्ट्रेक करना है कितने 100 जो तूब बोलेगे तो आपको अभी जो टू आएगा अंड्रेट में से 98 सबस्ट्रेक करोगे तो two आएगा तो two का दुगणा करोगे तो four आएगा, तो इस four को आपको 100 में से बात करना है, तो 100 में से four जाएगा तो कितना हैगा, 96 और जो लास्ट में जो आएगा 100 माइनस 98 इस इगल तो आएगा 2 का आपको स्क्वेर करना तो 96 0 4 आपका आंसर आएगा 96 0 4 आपका आंसर ओके अब इसके बाद अब एक्जम्पल नमबर सेकंड ले लेते अब 96 इंटू 96 की रकम दे दिया आपको तो 100 में से आप कितना सब्स्ट्रेक करोगे तो 96 आएगा तो आप इसे बोलें 4 तो आपको 4 का दुगना करना है तो 4 इंटू 2 मिन्स 8 100 माइनस 8 करोगे आप आएगा 92 और जो जो 90 100 माइनस 96 is equal to 4 आएगा तो 4 का आपको स्क्वेर करना है तो यहां से आंसर आएगा 800 में से 8 सब्स्ट्रेक करोगे तो 92 और 4 मिन्स 92 16 तो आप एसे किसी भी जो नंबर से इसका आप इसले स्क्वेर निकाल सकते हैं थेंक्स टू थेंक्स टू थेंक्स टू वाच इस वीडियो सब्सक्राइब मैं चनल करी सुन रहा लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और आपके फ्रेंड के साथ सेट कीजिए